अबी क्या है हमारा study time है तो बेटा study time में आज हम लोग क्या करने वाले हैं आपकी जो ये book है ना अक्षर बसंत हिंदी की जो book है इसमें मैंने आपको page number 13 में ये ज़ला part करवाया था करवाया था और मैंने क्या का था आपकी next class में मैं आपको ये करवाऊंगी क्या है ये मिलान करना है क्या करना है हमें पिक्चर्स दे रखी है पिक्चर्स को स्वर के साथ मिलाना है तो हमने क्या किया था उस दिन से इतना ही किया था ना आज हम लोग यह जो मरा next बचा है ना पेस नमबर 13 पे हम इसको अच्छे से मिलान करेंगे ठीक है पिक्चर्स देखनी है और स्वर के साथ इसको मिलाना है ओके बिटा, clear शेल भी start ओके, let's start बिटा, आप पहले क्या करोगे यह पिक्चर देखोगे यह आपको किसकी पिक्चर दिखाई दे रही है किसकी पिक्चर दिखाई दे रही है हम लोग क्या करने वाले है चित्र को सही अक्षर से सही स्वर से मिलाने वाले हैं हमने लास्ट टाइम ये किया था किया था ना बिटा मैचिंग आज हम लोग ये करेंगे तो सबसे पहले आप लोग पिक्चर देखोगे बिटा ये पिक्चर किसकी बनी हुई है ए से एनक किसकी बनी हुई है A से N तो बिटा आप यहां से स्टार्ट हो जाओ पैंसिल यहीं रखो क्या यह A से N है नहीं यह है नो यह क्या A से N है क्या है यह A से N तो आप क्या करोगे इसको इसके साथ मिला दोगे क्या करोगे इसको इससाद मिला दोगे न, बेटा तो यह क्या बन गया a से a na क्या बन गया a से a na अब उसके बाद देखो हमारी जो next picture है बेटा, वो है किसकी picture है वो? उसे उन की किसकी picture है उसे? उन की तो हम यहां से शुरू करेंगे क्या ये उसे उन है? तो हम लोग इस पिक्चर को इस स्वर के साथ मिला देंगे ऐसे ओके बेटा clear अब हम चलते हैं अपनी next पिक्चर पर यह किसकी पिक्चर बनी हुई है ऐसे अनार किसकी है यह ऐसे अनार, तो वही से स्टार्ट हो जाओ, क्या ये ऐसे अनार है, नो, क्या ये ऐसे अनार है, येस, क्या है ये ऐसे अनार, तो आप क्या कर दोगे, इस पिक्चर को इसके साथ मिला दोगे, ओके, क्या है ये ऐसे अनार, ठीके बिटा, अब चलते हैं, अपनी नेक्स पिक्च देखो next चितर देखो यह किसका चितर है अंसे अंगूर का फिर शुरू हो जाओ क्या यह अंसे अंगूर है No क्या ये अंसे अंगूर है No ये तो हम already कर चुके है क्या ये असे अंगूर है Yes, क्या है ये असे अंगूर तो आप क्या कर दोगे इसको इसके सार मिला दोगे ऐसे ओके बेटा आप देखते हैं अपनी next picture ये है बेटा E से इमली, क्या है ये E से इमली, वहीं पे शुरू हो जाओ क्या ये E से इमली है No, क्या ये E से इमली है, Yes क्या है ये E से इमली तो हम क्या करेंगे इसको इसके सार मिला देंगे ओके बेटा, अब हमारी एक ही picture बच्ची है, और एक ही स्वर बच्चा है, देखो इधल ये किसकी picture है, री से रीशी की, और ये क्या है री से रीशी तो आप क्या करोगे, री से रीशी को इसके साथ मिला दोगे, क्या बन गया ये, री से रीशी, है ना, तो अब भी हमने क्या करा बेटा जित्तरे भी हमारी चित्रते उसको हमने सोर के साथ मिला दिया आपको पता चला ना अच्छा लगा ना आपको तो आपने अपने घर पर अपनी बुक में ये मिलान करना है ठीक है बिटा करोगे ना ओके बाबाई टेक यो